Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए इकोनॉमिक्स टॉप 50 इसका ये आज पार्ट थ्री है। इसमें भी डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक्स के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। और देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है, क्योंकि देखिए इकोनॉमिक्स के जो हिंदी क्वेश्चन आते हैं उसकी भाषा काफ़ी जटिल होती है, कई बार अभ्यर्थियों को काफ़ी मुश्किल हो जाती है, इसलिए तो समझना ज़रूरी है। और देखिए जो हमारे वन लाइनर चल रहे हैं, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, तो ये वन लाइनर काफ़ी मददगार है आपके लिए, जो आपका एग्जाम है आपका उसके लिए भी, और कम समय में अच्छी तैयारी करने के लिए भी वन लाइनर काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो ज़्यादा समय न बिताते हुए चलिए शुरू करते हैं इकोनॉमी टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस का पार्ट थ्री। पहला क्वेश्चन देखेंगे इसमें, तो पहला है देखिए मानव विकास सूचकांक एच डी I का आकलन आधार क्या है। तो मानव विकास सूचकांक जो एच डी I जिसको यू एन डी पी जारी करता है, इसको कैसे तैयार किया जाता है, इसके लिए किन चीज़ों को लिया जाता है। तो इसमें सबसे पहले लिया जाता है तीन चीज़ों को, मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में भी। पहला है जीवन प्रत्याशा, दूसरा है शिक्षा का स्तर और तीसरा है प्रति व्यक्ति आय। जीवन प्रत्याशा की मैं बात करूं तो उस देश में निवास करने वाले जो नागरिक हैं उनकी औसत उम्र क्या है। जैसे भारत की मैं बात करूं, भारत में औसत उम्र अभी है रिसेंटली जो आंकड़े हैं उसके अनुसार सड़सठ दशमलव पाँच वर्ष। तो भारत में औसत उम्र कितनी है, जीवन प्रत्याशा sixty seven point five years, ठीक है। और शिक्षा का स्तर उस देश में कैसा है और उस देश की पर कैपिटा इनकम कितनी है, इन तीनों आंकड़ों को सम्मिलित करने के बाद उस देश की एच डी I rank जारी होती है, ठीक है, और एच डी I score मिलता है उसमें। नेक्स्ट देखिए एच डी I दो हज़ार चौदह के अनुसार, अब इसको छोड़ दिए दो हज़ार चौदह, दो हज़ार अठारह की मैं बात करता हूँ, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट दो हज़ार अठारह, इसमें टोटल शामिल किए गए देश थे वन एट्टी नाइन, ठीक है। इसमें पहले स्थान पे रहा इस बार भी नॉर्वे, ठीक है, पहले स्थान पे नॉर्वे रहा और लास्ट स्थान पे इसमें भी नाइजर ही रहा, ठीक है, वन एट्टी नाइन प्लेस में नाइजर रहा। और भारत का रैंक इस बार एच डी I में था एक सौ तीसवां, ठीक है, पिछले साल था एक सौ इकतीसवां दो हज़ार सत्रह में, इस बार एक सौ तीसवां, एक रैंक का अच्छा यहाँ पे भारत ने ग्रोथ की है, ठीक है। और अभी देखा जाए जिस हिसाब से हमारी जीडीपी है, इकोनॉमिक जो कंडीशन है देश की, उस हिसाब से काफ़ी पीछे हैं हम लोग और छोटे-छोटे देश हमसे काफ़ी आगे हैं, ठीक है। तो आपने याद रखना है दो हज़ार अठारह में टॉप में था नॉर्वे और अंतिम प्लेस पे था नाइजर, और भारत की रैंक एक सौ तीसवीं, ये महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देखिए यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट जारी की तर्ज पर भारत में पहली मानव विकास रिपोर्ट कब जारी हुई। जैसे देखिए यूएनडीपी मानव विकास रिपोर्ट जारी करता है, इसी तर्ज पर, तर्ज पर भारत ने भी अपनी मानव विकास रिपोर्ट जारी की और ये अप्रैल दो हज़ार दो में शुरू किया गया था। भारत में मानव विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो भारत में मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला जो संस्था है वो है योजना आयोग, <coughs> योजना आयोग, ठीक है। अगला देखिए भारत में मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला पहला राज्य है तो यह है मध्य प्रदेश। सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत देश में हुई थी उन्नीस सौ बावन में। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो इसका प्रमुख उद्देश्य था समाज का सर्वांगीण विकास करना, ठीक है। अगर देखिए बीस सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो बीस सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी नाइनटीन सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव में।
बीस सूत्री कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो बीस सूत्री कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य था गरीबी निवारण और रहन सहन का जो स्तर है उसको ऊपर लाना, ठीक है। तो गरीबी निवारण व रहन सहन के स्तर को सुधारना ही बीस सूत्री कार्यक्रम का मुख्य पर्पस था। ट्राइसेम ग्रामीण युवाओं हेतु स्वरोजगार प्रशिक्षण की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में ट्राइसेम की शुरुआत हुई थी पंद्रह अगस्त 1979 को, ठीक है, उन्यासी। अगला देखिए, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना एनआरईपी की शुरुआत कब हुई थी? तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना की शुरुआत हो गई थी 1980 में। ग्रामीण क्षेत्रों में महिला एवं बाल विकास कार्य प्रारंभ कब हुआ था? तो ग्रामीण क्षेत्रों में महिला एवं बाल विकास के जितने भी कार्य हुए, जो भी प्रोजेक्ट शुरू किए गए, वो उन्नीस सौ बयासी में शुरू किए गए। जवाहर रोजगार योजना तथा नेहरू रोजगार योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो जवाहर रोजगार योजना और नेहरू रोजगार योजना, इन दोनों योजनाओं को एक साथ शुरू किया गया था 1989 में, उन्नीस सौ नवासी में। जवाहर ग्राम समृद्धि योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो जवाहर ग्राम समृद्धि योजना शुरू हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को। अंत्योदय कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो अंत्योदय क्या है? देखिए, अंत्योदय गरीबों में भी और गरीबों की मदद करना, ठीक है, ये अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य था। बीपीएल में गरीबी रेखा के नीचे वाले लोग आते हैं, उससे भी नीचे के लोग आते हैं अंत्योदय में, और अंत्योदय कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी 1978 में। नई आर्थिक सुधार की रूपरेखा सर्वप्रथम कब तैयार की गई? तो नई आर्थिक सुधार की रूपरेखा सर्वप्रथम तैयार हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में, राजीव गांधी के काल में। नेक्स्ट देखिए, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना एस जी आर वाई का शुभारंभ कब हुआ था? तो संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का शुभारंभ हुआ था 25 सितंबर 2001 को। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम नरेगा की शुरुआत कब हुई थी? तो नरेगा शुरू हुआ था 2 फरवरी 2006 से, ये महत्वपूर्ण है। तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम नरेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नरेगा का शुभारंभ करने वाले प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे उस समय, तत्कालीन प्रधानमंत्री 2006 में। और नरेगा जो शुरू हुआ था ये हुआ था आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में, ठीक है, वहाँ पे एक गांव है, वहाँ से शुरू हुआ था नरेगा। नरेगा का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो नरेगा का प्रमुख उद्देश्य है सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराना। वो विकास कार्यों का रोजगार हो सकता है, वो ग्रामीण क्षेत्रों के क्रियाकलापों का रोजगार हो सकता है, ठीक है। तो सौ दिन का रोजगार देना जो बेरोजगार लोग हैं उनको। नेक्स्ट देखिए, भारत में सौ दिन की रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत करने वाला राज्य कौन सा है पहला? तो भारत में सौ दिन की रोजगार गारंटी योजना शुरू की पहला राज्य बनाए आंध्र प्रदेश। सभी जिलों में सौ दिन रोजगार गारंटी योजना ये किसने लागू किया? तो सभी जिलों में सौ दिन रोजगार गारंटी योजना लागू किया बिहार ने।
और देखिए यहाँ पे एक चीज़, एक फैक्ट छूट गया है। देखिए नरेगा का जो नाम हुआ वो <coughs> मनरेगा कब हुआ, ठीक है, इसमें महात्मा गांधी जोड़ा गया आगे से, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा हुआ। तो मनरेगा जो बनाया गया वो बनाया गया 2 अक्टूबर 2009 को। ये भी महत्वपूर्ण है, यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि नरेगा जब मनरेगा में चेंज हुआ वो तिथि कौन सी थी, तो 2 अक्टूबर 2009 को मनरेगा, आजकल मनरेगा के नाम से ही कार्य चलता है। सर्वप्रथम सहकारी संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो सह-, सहकारी संगठन सर्वप्रथम 1904 में स्थापित हुआ था। सरकारी क्षेत्रों में सरकारी हिस्सेदारी कम करना क्या कहलाता है? तो सरकारी क्षेत्रों में अगर हम सरकार की हिस्सेदारी को कम करते हैं वो कहलाता है विनिवेश, ठीक है, ध्यान रखेंगे विनिवेश। किसी देश का आयात पर लगाया गया कर क्या कहलाता है? तो इंपोर्ट पे लगाया गया जो टैक्स होता है वो कहलाता है टैरिफ। कोर सेक्टर के उद्योग कहा जाते हैं, तो कोर सेक्टर के जो उद्योग होते हैं किन किन उद्योगों को कोर सेक्टर में रखा जाता है? तो ये होते हैं सीमेंट उद्योग, लोहा इस्पात उद्योग, पेट्रोलियम उद्योग और भारी मशीनरी का प्रोडक्शन वगैरह, ये सभी कोर सेक्टर में रखे जाते हैं। भारतीय खाद्य निगम food corporation of India FCI की स्थापना कब हुई थी? तो एफसीआई की स्थापना हुई थी 1965 में। विकलांगों के लिए संगम योजना शुरू की गई, तो विकलांगों के लिए भारत में संगम योजना शुरू हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान ये स्थापित हुआ था 1977 में और राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान जो है इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय स्थित है हैदराबाद में। नगरपालिका समिति के राजस्व का प्रमुख स्रोत क्या है? तो नगरपालिका जो समिति होती है उसका राजस्व स्रोत प्रमुख है चुंगी कर, ठीक है। रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर सर्वप्रथम कहाँ पे हुई थी? तो देखिए रोजगार गारंटी जो कॉन्सेप्ट था सबसे पहले शुरू हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में महाराष्ट्र में। उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत किसने दिया था? तो उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत ये दिया था अल्फ्रेड मार्शल ने। बिग पुश सिद्धांत किसने दिया था? तो बिग पुश सिद्धांत देने वाले जो अर्थशास्त्री थे वो थे रोडन। मिर्धा समिति का संबंध किससे है? तो मिर्धा समिति जो है वो रिलेटेड है किससे? कोऑपरेटिव मूवमेंट से, ठीक है, सहकारिता आंदोलन से। अंत्योदय अन्न योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो अंत्योदय अन्न योजना शुरू हुई थी 25 दिसंबर 2000 में। अंत्योदय अन्न योजना को प्रारंभ किसने किया था? तो देखिए अंत्योदय अन्न योजना को प्रारंभ करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे भारत रत्न प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी। इंदिरा आवास योजना आई ए वाई कब आरंभ हुई थी? तो इंदिरा आवास योजना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ पिचासी छियासी में। स्व जलधार कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो स्व जलधार कार्यक्रम की, स्वजल होगा यहाँ पे, स्वजल धार कार्यक्रम होना चाहिए, स्वजल जलधार कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी दिसंबर 2002 में। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुई? तो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन ये प्रारंभ हुआ अगस्त 15 अगस्त 2008 से।
प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब प्रारंभ हुई? तो प्रधानमंत्री रोजगार योजना शुरू हुई थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब प्रारंभ हुई थी, ये महत्वपूर्ण है। तो देखिए गाँव को जोड़ने के लिए सड़कों से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना शुरू की गई देश में और ये वर्ष था 2000 दिसंबर। काम के बदले अनाज का राष्ट्रीय कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो काम करने पे अनाज देना शाम को, जैसे मजदूरी दी जाती है, ये कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था आंध्र प्रदेश में और ये दिन था चौदह नवंबर 2004। सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी? तो तेईस में देखिए ये शुरू किया था किसने, ये बहुत अच्छी देन है हमारे दिवंगत प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी जी की, कि उन्होंने सर्व शिक्षा अभियान शुरू किया और इससे साक्षरता में काफ़ी ग्रोथ भी आई। मैं बात करूँ 2011 की सेंसस में, ठीक है, तो ये दो हज़ार, दो हज़ार एक में शुरू हुआ था। सभी को शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए यूनेस्को द्वारा निर्धारित सीमा कितनी है? तो यूनेस्को ने एक सीमा <clears throat> डिसाइड की है सभी को शिक्षा के लिए 2015 तक। हरियाली योजना का शुभारंभ किया गया है, तो हरियाली योजना का शुभारंभ हुआ दो सत्ताईस जनवरी 2003 को। कृषक बीमा आय योजना शुभारंभ कब हुआ था? तो कृषक बीमा आय योजना शुरू हुई थी 2003-4 में। और केसीसी कभी आ जाता है किसान क्रेडिट कार्ड, तो ये उन्नीस सौ अट्ठानवे का है, ठीक है। अगर देखिए भारत निर्माण कार्यक्रम शुभारंभ कब हुआ था? तो देखिए भारत निर्माण कार्यक्रम शुरू हुआ था और इस पर थीम सॉन्ग भी बनाया गया था एक बहुत अच्छा, ठीक है, भारत बदल लाए वाला एक सॉन्ग आता था उस टाइम पे। तो ये सोलह दिसंबर 2005 को हुआ था भारत निर्माण कार्यक्रम का शुभारंभ नई दिल्ली में, और इसमें प्राइम मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह। क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि भारत निर्माण कार्यक्रम के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये मनमोहन सिंह थे। अगर देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना एक अक्टूबर 2007 को शुरू की गई। महिला समृद्धि योजना कब शुरू हुई थी? तो महिला समृद्धि योजना शुरू हुई थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। भारत निर्माण योजना कब शुरू हुई थी? सोलह दिसंबर 2005, नई दिल्ली, ऊपर बता दिया। प्रधानमंत्री आदर्श गांव योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो प्रधानमंत्री आदर्श गांव योजना शुरू हुई थी 2009-10 में। राष्ट्रीय आय का सामान्य अर्थ क्या होता है? तो राष्ट्रीय आय का सामान्य अर्थ होता है नेशनल इनकम का साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद जो होता है एनएनपी, ये राष्ट्रीय आय का सामान्य अर्थ है। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? तो सबसे पहले नेशनल जो इनकम थी इसका आकलन करने वाले व्यक्ति थे दादा भाई नेहरू जी, ठीक है, 1867-68 में। इसीलिए इनको देखिए इन्होंने काफ़ी काम किए देश में और इन्हें grand old man of India भी बोला जाता है, भारत का वयोवृद्ध पुरुष। भारत में राष्ट्रीय आय तथा सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का आकलन कौन करता है? तो राष्ट्रीय आय तथा जीडीपी पे जो कार्य करता है या नज़र रखता है, इसके आंकड़े तैयार करता है, वो करता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ, उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापना हुई थी इसकी।
नेक्स्ट है देखिए, राष्ट्रीय आय की गणना के आधार वर्ष कौन से हैं? तो देखिए दो हज़ार चार पाँच, इससे पहले उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, ठीक है, हर पाँच पाँच साल में होता है ये। इसके बाद आया होगा नौ दस और फिर चौदह पंद्रह, ठीक है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन को, ठीक है। <coughs> केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये नई दिल्ली में है, सी एस ओ। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने पहली देशव्यापी आर्थिक गणना कब की थी? तो सी एस ओ ने पहली देशव्यापी आर्थिक गणना कब करवाई थी? तो ये नाइनटीन सेवेंटी सेवन में करवाई थी। राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी क्या कहलाता है? तो भारत सरकार की रिपोर्ट भी बोल सकते हैं इसको, और राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी जो होता है पूरे देश का होता है, इसको बोला जाता है अमूमन श्वेत पत्र, ठीक है, ध्यान रखेंगे श्वेत पत्र यही हुआ। तो गाइज ये थे आज इकोनॉमिक्स टॉप फिफ्टी का भाग थ्री। इसमें भी डिस्कस किए कुछ महत्वपूर्ण आज इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन, ज़्यादातर आज योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन थे और इनमें क्वेश्चन इनसे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कई बार कि ये योजना कब शुरू हुई थी या योजना किसके कार्यकाल में शुरू हुई थी, कौन सी पंचवर्षीय योजना में शुरू हुई थी। उसके लिए आपको ईयर याद होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप वहाँ पे आ, लगा पाएंगे अनुमान कि इस योजना का शुभारंभ इस पंचवर्षीय योजना में हुआ था या इस समय ये प्राइम मिनिस्टर था, ठीक है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण आज का ये वीडियो था, तो अच्छे से इस वीडियो को देखें, अपना रिवीजन करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।